तो दोस्तों, आज है डे फोर और मैं एक्सप्लेन करूंगा आज The Exorcist के फोर्थ पार्ट यानी कि Exorcist the beginning. इस मूवी को डायरेक्ट किया है रेनी हार्लिन ने। और अगर आप डायरेक्टली इस पार्ट को देख रहे हैं तो I would suggest कि आप सबसे पहले इसके फर्स्ट थ्री पार्ट्स को देख लीजिए, अदरवाइज आपको कहानी ठीक से समझ में नहीं आएगी। तो पार्ट फोर की शुरुआत में हम एक प्रीस्ट को देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा जख्मी होता है और उसके आसपास बहुत सी लाशें पड़ी हुई थी। अब हम ये देख पाते हैं कि वो जगह एक वॉर प्लेस जैसी लग रही थी जहां पर सारे के सारे सैनिक मारे गए थे, सिर्फ वही एक प्रीस्ट बचा हुआ था और लाशों को ढेर सारे लकड़बग्गे और रेवन बर्ड्स नोच नोच कर खा रहे थे। Damn these raven birds again. लेकिन इस बार तो यहाँ पर दो किलोमीटर दूर भी नहीं भाग सकते क्योंकि नज़ारा बहुत ही खौफनाक है। खैर अब वो प्रीस्ट ज़मीन पर डली हुई एक मूर्ति को उठाने की कोशिश करता है, बट वहाँ पर पड़ा हुआ एक सोल्जर उसको उस मूर्ति लेने से मना कर देता है। एंड ये मूर्ति किसी और की नहीं बल्कि Pazuzu demon की थी। और अब सीन एकदम से ही वाइड शॉट हो जाता है और हम देख पाते हैं कि बहुत ही भयानक नज़ारा वहाँ पर था। बहुत सारे उल्टे क्रॉस लगे हुए थे जिन पर डेड बॉडीज और लोग बंधे हुए थे और हमको ये पता चलता है कि ये जगह श्रापित है। अब अगले सीन में हम एक टाउन को देखते हैं जहां पर एक मार्केट होता है और हम यहां पर देखते हैं मिस्टर मैरिन को, जो कि एक आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं। साथ ही साथ मैरिन एक एक्स प्रीस्ट भी होते हैं। उनके सामने वर्ल्ड वॉर समय का वायलेंस हुआ था जहां पर उनके सामने एक ऑफिसर ने एक एक करके दस इंसानों को मार डाला था, यानी कि विलेजर्स को। उस ऑफिसर ने बच्चों, औरतों और किसी पर भी कोई मर्सी नहीं दिखाई थी। एंड यहाँ पर सबसे ज्यादा दर्दनाक बात ये थी कि उस नाजी ऑफिसर ने फादर मैरिन को ही उन दस लोगों को चुनने के लिए कहा था, अदरवाइज वो पूरे ही गांव को मार डालता। और ऐसा इसलिए था क्योंकि गांव में से किसी ने एक आर्मी ऑफिसर को मार डाला था, क्योंकि उनके जुल्म ही इतने खतरनाक थे। उस दिन फादर मैरिन ने गॉड से बहुत प्रे किया था, लेकिन शायद से उस दिन गॉड ने उनकी बात नहीं सुनी। अब इस इंसिडेंट के बाद में मैरिन कभी चर्च नहीं गए एंड उनका गॉड पर से फेथ खत्म हो गया था। वो उन दस लोगों की मौत का जिम्मेदार खुद को समझता था। और तभी अचानक से वहां पर समेलियर नाम का एक आदमी आता है जो एक चर्च के बारे में बताता है जो कि केनिया के अंदर ही किसी जगह पर खुदाई के वक्त मिला है। उसके पास खबर है कि उस चर्च में कुछ बहुत ही कीमती चीज मिल सकती है। असल में उनको वहां पर एक रेलिक ढूंढना था जो कि किसी और का नहीं बल्कि उसी Pazuzu demon का था। एंड उस चीज की रेफरेंस के लिए वो सिमिलर काइंड ऑफ रेलिक भी उनको दिखाते हैं और ये रेलिक बिल्कुल उसी टाइप का है जो कि हमें मूवी की स्टार्टिंग में दिखाया गया था। सेमेलियर यहाँ पर मैरिन को ये बोलता है कि उसका काम असल में ये है कि उस कीमती रेलिक को ब्रिटिश के पास में जाने से रोकना होगा।
और इस चीज के लिए उनको मोटा पैसा मिलने वाला था, जिस पर मैरिन ऑब्वियसली हाँ कर देते हैं, क्योंकि उनको भी इस एंशिएंट रेलिक टाइप की चीजों में काफी इंटरेस्ट होता है। अब अगले सीन में हम मैरिन और सेमिलियर को केनिया पहुंचते हुए देखते हैं, जहां पर उनकी मुलाकात फादर फ्रांसिस से होती है, जो कि एक वेटिकन स्कॉलर हैं और वो इस काम में उनकी हेल्प भी करने वाले हैं। उन लोगों को एक गाइड और ट्रांसलेटर भी दिया जाता है जिसका नाम जुमा होता है। मैरिन और फ्रांसिस को कुछ टाइम तक चर्च को ऑब्जर्व करने के बाद ये पता चलता है कि यहाँ पर बहुत कुछ ऐसा है जो कि नहीं होना चाहिए। उनको ये भी पता चलता है कि ये चर्च 1500 साल पुराना है, लेकिन उस टाइम पर यहाँ पर क्रिश्चियनिटी पहुंची ही नहीं थी, तो चर्च बनने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और दूसरी सोचने वाली बात यह थी कि इस चर्च के इतने पुराने होने के बावजूद भी इस पर सन और वेदर का कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ था, जिसका मतलब यह है कि इस चर्च को बनाते ही इसको दफन कर दिया गया था। और तीसरी बात यह थी कि इस जगह के आसपास एक कब्रिस्तान है। लोग ऐसा कहते हैं कि सालों पहले यहाँ पर एक महामारी फैल गई थी जिसमें सारे गांव वाले मारे गए थे, तो एक ऐसी शापित जमीन पर कोई चर्च क्यों बनवाएगा? और इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढने के लिए जूमा और मैरिन चर्च में छत के रास्ते से घुसते हैं, लेकिन कुछ ही टाइम में फ्रांसिस भी वहां पर आ जाते हैं। अब वो लोग चर्च के अंदर होते हैं जहां पर उन्हें मूर्तियां, पेंटिंग्स मिलती हैं जो कि बहुत ही पुरानी थी और यूजुअली चर्च के अंदर ऐसी पेंटिंग्स नहीं मिलती। वो पेंटिंग्स कुछ हेवन की थी और कुछ गॉड्स की थी और कुछ ल्यूसीफर की भी थी, यानी कि satan की। इन पेंटिंग से ये पता चल रहा था कि लूसीफर कभी गॉड का फेवरेट एंजल हुआ करता था और उसने कैसे सबसे पहले गॉड की बातों पर विरोध किया था। उसने अपनी सेना बनाकर गॉड के अगेंस्ट जंग छेड़ दी थी और इसलिए उसको स्वर्ग से हमेशा के लिए बर्खास्त कर दिया गया। यहाँ पर सबसे अजीब बात ये थी कि किसी ने होली क्रॉस को तोड़कर उल्टा लटका दिया था, यानी कि इन्वर्टेड क्रॉस। एंड एक खास बात और थी कि यहाँ पर दो एंजल्स की मूर्तियां थी जिन्होंने अपने स्पेयर्स को नीचे की तरफ पॉइंट किया हुआ था। यूजुअली जब भी कोई एंजल्स की फोटो या फिर कोई भी मूर्ति बनाई जाती है तो उनके हाथ में कोई भी हथियार नहीं होता, एंड अगर होता भी है तो वो हेवन की तरफ पॉइंट करता है, ना कि नीचे की तरफ। जिससे मैरिन को एक बात पर यकीन हो जाता है कि इन एंजल्स को किसी चीज की रखवाली के लिए रखा गया है या फिर किसी चीज को रोकने के लिए जो कि इस चर्च के नीचे है। अब यहाँ पर फ्रांसिस को इन्वर्टेड क्रॉस वाली चीज किसी शैतान का काम लगती है, लेकिन मैरिन को ये लगता है कि ये किसी इंसान ने किया है, इसलिए वो जूमा से पूछते हैं, लेकिन जूमा को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। अब मैरिन लीड आर्कियोलॉजिस्ट बेसन से मिलने के लिए कहते हैं कि शायद उन्हें इसके बारे में कुछ पता होगा, लेकिन जूमा ये बताता है कि लीड आर्कियोलॉजिस्ट इस वक्त मिलने की हालत में नहीं है क्योंकि वो पागल हो चुके हैं। लेकिन जूमा मैरिन को उनका टेंट दिखाने के लिए ले जाता है और टेंट के अंदर की हालत बहुत खराब थी। चारों तरफ चीजें बिखरी पड़ी थी और पेपर्स पर बहुत सारे स्केचेस बने हुए थे। कुछ यहाँ पर चर्च के बारे में थे और कुछ थे उस डीमन प्रिंस Pazuzu के बारे में। अब मैरिन को वहां पर एक बहुत ही पुरानी लैंग्वेज में एक लिखावट मिलती है जिसका मीनिंग ये होता है कि खून की नदियां बहेंगी और पापी उनमें तैरेंगे।
अब मैरिन बेसन से मिलने जाने वाले होते हैं, लेकिन बेसन से मिलने से पहले मैरिन इस साइट के हेड जेफरी से मिलने जाते हैं और वो काफ़ी रूड थे। हमें उसके चेहरे पर बहुत ही बड़े बड़े निशान नज़र आते हैं, जिससे वो देखने में काफ़ी डरावना लग रहा था। वो ये कहता है कि लोकल लोग चर्च में जाना नहीं चाहते, क्योंकि उनका मानना है कि वो चर्च शापित है, जो ज़मीन के नीचे छुपा हुआ था उसे बाहर निकालना ठीक नहीं है। एंड जब से यहाँ पर खुदाई शुरू हुई है, तब से यहाँ पर लकड़बग्गे घूमते रहते हैं। दिन में भी कई सारे लोग गायब हो चुके हैं। और उस दिन तो मैरिन के सामने ही एक वर्कर अचानक से बीमार हो गया था एंड उसको सीजर आने लगे थे। अब मैरिन यहाँ के हॉस्पिटल की one and only doctor Sarah से मिलते हैं। अब सैरा यहाँ पर किसी अनजान शक्ति होने के बारे में तो नहीं मानती, लेकिन यहाँ पर होने वाले हादसों के बारे में भी उसके पास कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं था। ये वर्कर्स कैसे बीमार हो रहे हैं, इसके पीछे कोई भी मेडिकल कंडीशन नहीं थी। अब बेसन को पागल खाने भेजने से पहले उसको यहाँ पर कुछ दिन रखा गया था, लेकिन उसको कोई भी फ़िज़िकल सिम्टम्स नहीं थे। उसका दिमाग ही उसको पागल बना रहा था। और हम एक चीज़ नोटिस करते हैं कि पहले ही मोमेंट से मैरिन और सैरा एक दूसरे की तरफ़ कुछ अट्रैक्शन फील करते हैं। असल में उनकी लाइफ में बहुत सारी बातें एक दूसरे से मैच कर रही थी। दोनों ही हेल से गुजरे थे। मैरिन का एक्सपीरियंस तो हमको पता है, लेकिन सैरा को भी कुछ कम नहीं भुगतना पड़ा था। वर्ल्ड वॉर के समय में उसको कैंप के अंदर रहना पड़ा था, जिसका असर अभी भी उसके दिल और दिमाग में था। और उसकी इस पास्ट लाइफ के बारे में जानकर उसका पति भी उसको छोड़कर चला गया था। उसी रात को विलेज में कुछ अजीब से हादसे नज़र आते हैं। सबसे पहले फादर फ्रांसिस जब प्रेयर कर रहे थे तो उनके सामने ही होली क्रॉस उल्टा हो रहा था। दूसरा ये था कि दो लोकल बच्चे जेम्स और जोसेफ एक ही साथ खेल रहे थे, लेकिन अचानक ही कुछ लकड़बग्गे जेम्स पर अटैक कर देते हैं और उसकी बॉडी के टुकड़े कर कर खा जाते हैं। मगर जोसेफ की तरफ़ वो देखते भी नहीं है, जैसे कि जोसेफ वहाँ पर था ही नहीं। लेकिन इस हादसे के बाद जोसेफ की भी हालत बिगड़ जाती है और उसे हॉस्पिटलाइज्ड कर दिया जाता है। मैरिन अब अगले ही दिन बेसन से मिलने पहुँच जाते हैं और वहाँ जाकर ये पता चलता है कि बेसन ऑलरेडी जानता था कि मैरिन यहाँ पर आने वाले हैं और वो मैरिन के अंदर आते ही ये बोलते हैं कि तुम्हारा परमेश्वर यहाँ पर नहीं है और कहता है कि मैं फ्री हूँ और ये कहते हुए वो अपने गले को काट कर खुद ही सुइसाइड कर लेते हैं और उनकी चेस्ट पर एक स्वास्तिक का आइकन भी दिखाई देता है। अब उस असाइलम के हेड फादर मैरिन को एक बुक देते हैं जो कि रोमन स्पिरिचुअल थी। उनका मानना था कि चर्च में कुछ तो ईविल है जिसकी वजह से बेसन ने सुइसाइड किया है और मैरन भी सेम काम कर रहे हैं तो उनको इस किताब की ज़रूरत आज नहीं तो कल ज़रूर पड़ेगी। बेसन के रूम से उनको एक स्केच भी मिलता है जो कि उसी चर्च का लग रहा था। मैरन अब रात के अंधेरे में चर्च के अंदर जाते हैं एंड उन्हें वहाँ पर एक बहुत ही अद्भुत नज़ारा दिखाई देता है। यहाँ पर एक रेवन बर्ड एक और रेवन बर्ड को खा रहा होता है। डैम, इस बार तो हद ही हो गई। खैर, इस स्केच को फॉलो करने पर उसको एक अंडरग्राउंड पासिंग वे मिलता है, जहाँ पर जाने पर उसे डीमन गॉड Pazuzu या फिर डीमन प्रिंस Pazuzu की मूर्ति दिखाई देती है, जिसका दिल गायब था।
उसी रात गाँव में एक प्रेग्नेंट लेडी एक मरे हुए बच्चे को जन्म देती है। रात के अंधेरे में जेफरिस पर भी कोई अटैक करता है और हॉस्पिटल में सैरा भी ब्लीड करने लगती है, जो कि इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन कैंप के अंदर उसके साथ में कुछ ऐसा किया गया था, जिससे वो बायोलॉजिकली कभी भी ब्लीड नहीं कर सकती थी। यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ ईविल ज़रूर है। अब चर्च से लौटने के बाद मैरन को ये सब पता चलता है। वैसे भी जब से जोसेफ हॉस्पिटलाइज्ड हुआ है, सैरा को अकेले रहने में डर लगने लगा है और जोसेफ की तबीयत भी दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही थी। अब अगले दिन बाहर बहुत सारा खून, दांत, नाखून पड़े हुए मिलते हैं, जो कि शायद से जेफरिस के थे। अब फादर फ्रांसिस को ये लग रहा था कि शायद से लोकल लोगों ने ही ब्रिटिशर से बदला लेने के लिए जेफरिस का खून किया है, क्योंकि उन लोगों ने पहले ही उस जगह पर खुदाई करने से मना किया था, पर इन ब्रिटिशर्स ने नहीं सुना तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थे। इसीलिए फादर फ्रांसिस ने प्रोटेक्शन के लिए ऑफिसर्स को कांटेक्ट किया है, क्योंकि उनको ये डर है कि ये लोकल विलेजर्स यानी कि तुर्कन्स बहुत ही जल्द विरोध घोषित करने वाले हैं। मैरिन को फ्रांसिस का ये काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उन्हें पता था कि किसी भी सिचुएशन में सोल्जर्स को बुलाने का मतलब है कि किसी भी बात को कॉम्प्लिकेटेड करना। एंड उनके पास्ट में ऐसा कुछ हो चुका है जिसकी वजह से वो ऐसा करना नहीं चाहते थे, यानी कि वो नाजी आर्मी वाली चीज़ जो थी। और वो तो मानते ही नहीं थे कि इन सब के लिए वो चर्च जिम्मेदार है। उन्हें इन सब की वजह वो कब्रिस्तान लगता था जो कि चर्च के पास में था, क्योंकि वहाँ पर रूमर्स थे कि वहाँ पर महामारी आई थी। एंड उनको यहाँ पर यह लगता है कि महामारी से सभी लोग मारे गए थे तो उन्हें वहाँ पर दफनाया किसने था? इन सब सवालों के जवाब के लिए मैरिन विलेज के हेड के पास में जाते हैं। तो वो वहाँ पर ये देखते हैं कि वो लोग उस लड़के को जला रहे हैं, मतलब कि लाशों को दफनाना इनके रिचुअल्स में है ही नहीं, इसलिए वो कब्रों को खोल कर देखते हैं एंड वहाँ पर हर एक बक्सा खाली निकलता है, यानी कि यहाँ पर बहुत बड़ा ब्लंडर और बहुत बड़ा झूठ बोला गया है। अब उनको फादर फ्रांसिस ये बताते हैं कि 1500 साल पहले दो प्रीस्ट यहाँ पर आए थे, वो यहाँ पर Devil की ओरिजिन को ढूँढने के लिए आए थे और उनके साथ में लाखों करोड़ों की सेना भी थी। वो यहाँ पर आने के बाद में उस ईविल से पजेस्ड हो गए थे और एक दूसरे को ही मारने लगे। सिर्फ़ एक ही प्रीस्ट ज़िंदा लौट सका जिनके कहने पर ही इस चर्च को बनाया गया था। यहाँ पर चर्च तो बन गया था, लेकिन उसका राज जो था वो गुप्त नहीं रहा। और दोस्तों, ये वही सीन है जो कि हमको स्टार्टिंग में दिखाया गया था। अब 1983 में एक रिसर्चर यहाँ पर आए और लोकल लोगों के साथ मिलकर इस राज को बाहर निकालना चाहा, लेकिन कुछ ही दिन के बाद में सारे लोग अचानक से गायब हो गए। वेटिकन्स को यह मानना ही पड़ा कि यहाँ पर शैतान का राज छुपा हुआ है। तो उन्होंने महामारी के बारे में झूठी कहानी बनाई और झूठा कब्रिस्तान बनाया लोगों को यहाँ से दूर रखने के लिए। अब यहाँ पर कुछ सालों तक तो उनका प्लान कामयाब रहा, मगर अब फिर से शैतान वापस आ गया है। फ्रांसिस यहाँ पर आए हैं एक लेजेंड की सच्चाई के बारे में जानने के लिए, जो ये कहता है कि ल्यूसीफर स्वर्ग से निकाले जाने पर यहीं पर गिरा था।
विद हिज आर्मी. अब मैरन यहाँ पर कितना भी कोशिश क्यों ना करे, लेकिन वो इस सच्चाई से दूर नहीं भाग सकता था, क्योंकि उसने भी देखा था कि उस चर्च के नीचे शैतान का मंदिर है। फ्रांसिस भी ये बात बताते हैं कि इन गांव वालों ने जोसेफ को मारने की कोशिश करी थी, पर उस शैतान ने उल्टा उन पर ही अटैक कर दिया था। मीनिंग कि यहाँ पर हो सकता है कि जोसेफ के पास में भी स्पेशल शक्तियां होंगी, तो मे बी ये Pazuzu demon जोसेफ के साथ में इंटीग्रेट होना चाहता होगा। ये बस मेरा एक वाइल्ड गैस है, हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। खैर दूसरे सीन में ऑफिसर को चर्च के अंदर से जेफरिस की लाश मिलती है एंड उसका दिल गायब था और रेवन बर्ड्स उसकी बॉडी को खा रही थी। मैरिन को पता था कि शैतान इंसानों के दिमाग के साथ में खेलता है, जो कोई भी उस चर्च के अंदर जाएगा उसकी मौत उस शैतान के हाथ में है। वो ऑफिसर को रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन तब तक बहुत ही ज्यादा देर हो चुकी थी। शैतान ने उसके दिमाग पर कंट्रोल कर लिया था और उसे लगता है कि इन गांव वालों ने ही जेफरिस का खून किया है, तो वो सीधा जाकर हेड ऑफ द विलेज को मार देता है। बहुत ही जल्द एक जंग शुरू होने वाली थी, तो जूमा मैरन को जोसेफ की जान बचाने के लिए कहता है क्योंकि उसकी जान खतरे में है। मैरन उसे फ्रांसिस के साथ चर्च के अंदर भेज देता है क्योंकि उसे पता है कि गांव वाले चर्च के अंदर नहीं आएंगे। अब गांव के अंदर रेत का तूफान आना शुरू हो जाता है, तो इसके बाद में मैरिन सैरा को बचाने जाते हैं, लेकिन वो कहीं भी नहीं थी। उसका रूम खून से लथपथ था और Pazuzu demon का स्केच भी बना हुआ था, जिसके चेस्ट पर वही एंशिएंट रेलिक होता है जिसे मैरिन अपने पास रख लेता है। तो बेसिकली यहाँ पर वो कोई एंशिएंट रेलिक नहीं बल्कि Pazuzu का दिल है। जी हाँ, वहां पर एक पिक्चर भी होती है जिसमें सैरा अपने हस्बैंड के साथ होती है एंड शॉकिंगली सैरा का हस्बैंड कोई और नहीं बल्कि बेसन ही था, जिसने पागल होकर मैरिन के सामने ही सुसाइड किया था। मैरिन को पहले से ही शक था कि जोसेफ यहाँ पर पजेस्ड नहीं है क्योंकि वो कभी भी चर्च के अंदर गया ही नहीं था। मैरिन को समझने में देर नहीं लगती कि शैतान ने सैरा को पजेस किया है और ये बात तब सच साबित हो जाती है जब पजेस हुई सैरा फादर फ्रांसिस पर अटैक करती है। तुर्कन्स और ब्रिटिश आर्मी के बीच भी जंग शुरू हो गई थी, जिसकी परवाह ना करते हुए मैरिन चर्च में पहुंच जाते हैं एंड उन्हें वहां पर जोसेफ तो मिलता है पर वो उसे बाहर जाने नहीं देती क्योंकि यहाँ पर सैरा कंप्लीटली Pazuzu के बस में थी। मैरिन यहाँ पर एक ट्रू बिलीवर बन जाता है और उसका विश्वास वापस आ गया था और अब वो एग्जॉर्सिज्म शुरू कर देते हैं। वो शैतान यानी कि Pazuzu उनको मेंटली और फिजिकली अब्यूज करने लगता है, उनको सीड्यूस करने की कोशिश करता है। और यहाँ पर एक और खतरनाक सीन आता है जहाँ पर सैरा अपने ही हाथों से अपनी जीभ को दो हिस्सों में बांट लेती है, जो कि बिल्कुल सांप की तरह दिखाई देती है। अब यहाँ पर डीमन प्रिंस फ्रांसिस की लाश दिखाकर उनको डराता है, लेकिन मैरिन एक बार के लिए भी डाइवर्टेड नहीं होते। लास्ट में वो शैतान को सैरा की बॉडी से निकाल तो पाते हैं, लेकिन इस प्रोसेस में उसकी मौत हो जाती है। ऑफिसर ने भी यहाँ पर सुसाइड कर लिया था, तो अभी सिर्फ जोसेफ और मैरिन ही बचते हैं। मैरिन जोसेफ को लेकर किसी तरह से चर्च के बाहर तो निकल जाते हैं, लेकिन उनके सामने जो नजारा होता है वो बहुत ही भयानक था। उनके सामने हजारों लोग मरे पड़े थे एंड ये सब कुछ दोबारा दोहराया गया था, जो कि बिल्कुल पहले सीन की तरह ही था।
इन लोगों ने शैतान के बस में आकर एक दूसरे को ही मार डाला। अब वो चर्च एक बार फिर से रेत में दफन हो गया था। फाइनल सीन में हम मैरिन को एक बार फिर से सेमिलियर के साथ में मिलते हुए देखते हैं, लेकिन उसका काम तो नहीं हो पाया। लेकिन मैरिन को यहाँ पर एक चीज वापस मिल चुकी थी और वो था उसका गॉड पर भरोसा। और अब वो फिर से एक बार प्रीस्ट बन चुके हैं, यानी कि फादर मैरिन। और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी द EXORCIST beginning की कहानी, यानी कि फोर्थ पार्ट की कहानी। अब ओवरऑल कहानी तो यहाँ पर ठीक ठाक थी, लेकिन सबसे बड़ा फ्लॉ जो है वो ये है कि इस मूवी के अकॉर्डिंग सबसे पहली बार फादर मैरिन ने Pazuzu को यहीं पर एनकाउंटर किया है। लेकिन हमको पार्ट टू में ये दिखाया गया है कि कोकुमो नाम का एक लड़का था जिसको फादर मैरिन ने बचाया था, बट यहाँ पर उसका नाम जोसेफ है। या तो ये लड़का अलग है या फिर ये मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो अलग है, क्योंकि पूरी मूवी देखकर ये समझ आता है कि फादर मैरिन ने Pazuzu को पहली बार यहीं पर देखा है और उसको एनकाउंटर किया है। ग्रांटेड की मूवी की ओपनिंग काफी सही थी, यहाँ पर इफेक्ट्स भी ठीक ठाक हैं, लेकिन कहानी यहाँ पर थोड़ी सी लैकिंग लगती है। बट हाँ, हम ये कह सकते हैं कि ये पार्ट टू से बेटर थी। मतलब कि अगर आप इस मूवी को देखेंगे तो आपको ओवरऑल देखने में काफी मजा आएगा। एंड यहाँ पर पार्ट वन से कोई भी इसका लिंक अभी नहीं है, क्योंकि इसको प्रीक्वल कहा जाता है। तो अगर आपने पहले पार्ट तीन भी नहीं देखे होंगे तो आप इसको आसानी से डायरेक्टली भी देख सकते हैं। एंड इस मूवी को देखते टाइम ना थोड़ा सा द मम्मी टाइप की फील भी आती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।